जो पहली बार जुड़ रहे हैं उनको बता दूं, Himachal Gk Jagmohan Balokhra से कवर किया जा रहा है। दोस्तों चंबा का फोर्थ लेक्चर्स होगा, जिसने पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहां पर आपको LINK मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आप हिमाचल के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशंस कर रहे हैं, panchayat secretary, allied H S, N T, police clerks, forest services, तो ये है hp gk hub की टीम का नंबर, यहाँ पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। क्रैश कोर्सेज चल रहे हैं प्रोफेशनल्स के अंडर। अगर आप फ्री टेस्ट लगाना चाहते हैं हिमाचल के किसी भी एग्जाम के लिए, तब दोस्तों आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, लेकिन व्हाट्सएप करते समय फ्री टेस्ट जरूर मेंशन करें। क्लियर? चलिए क्वेश्चंस के ऊपर चलेंगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। दगनी धार एक छोटी रेंज है जो पांगी रेंज से उस बिंदु से निकलती है जहां से उत्तर जम्मू क्षेत्र में प्रवेश करती है। ये बीच की सीमा बनाता है। फ्रेंड्स, जब भी हम माउंटेन रेंजेस की बात करते हैं, यहां से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। अब दो, देखिए दोस्तों, यहां से जो क्वेश्चंस बनेंगे वो किस लेवल का रहेगा। पहले तो आपको बात ये क्लियर करनी कि आपको हिमाचल का मैप बिल्कुल पता होना चाहिए। फ्रेंड्स, हमने एक वीडियो बनाई थी, एक लेक्चर्स आपके लिए बनाया था मैप के जरिए, जिसमें हमने आपको सब कुछ क्लियर आउट किया था कि किस तरह से आपका, चाहे मैं ट्रांस हिमालयाज की बात करूं, इनर हिमालयाज की बात करूं या अपर हिमालयाज की बात करूं, और इनमें कौन कौन सी खेती होती है, क्या क्या इनका जियोग्राफिकल एरिया है, कौन सी नदी किस तरह से है, कौन से पासेस में है। दोस्तों LINK आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैं दे दूंगा, ठीक है। आप उस लेक्चर्स को जरूर अटेंड करना, क्योंकि आपका वहां से बहुत कुछ कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शंस की तरफ बढ़ेंगे, ऑप्शंस आपके सामने हैं। लेकिन पहली बात तो ये कि चंबा में कौन कौन सी माउंटेन रेंजेस हैं, ठीक है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर बात करूं हाथीधार की, ठीक है, ये भी चंबा में है। लेकिन यहाँ से थोड़ा सा और थोड़ा सा मॉडिफाइड इस चीज को कर दूं, ठीक है, कि हाथीधार और धौलाधार के बीच कौन सी तहसील है, यानी कि यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, भटियात, ठीक है, क्योंकि ये चीजें आपको क्लियर होने चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ पर क्या बात कर रहा हूँ कि हाथीधार और धौलाधार के बीच तहसील कौन सी है, भटियात तहसील है। लेकिन पांगी जो रेंज है उसको पीर पंजाल कहते हैं। थोड़ा सा नेम से आप क्लियर कर सकते हैं कि पांगी रेंज, पीर पंजाल, ठीक है, उसको कहते हैं, ठीक है। पांगी रेंज बोलो या फिर पीर पंजाल बोलो, ठीक है, बात एक ही है, ठीक है। फ्रेंड्स, पीर पंजाल रेंज का जो पीर पंजाल रेंज है, ठीक है, बड़ा भंगाल से चंबा में एंटर करती है, ठीक है, और चंबा को कितने भागों में बांट देती है, दो भागों में यहाँ पर बांट देती है, ठीक है। अगर मैं इस क्वेश्चन के ऊपर बात करूं जो कि दगानी धार के बारे में पूछा गया है, दगानी धार चंबा और भद्रवा जो कि जम्मू कश्मीर के बीच की सीमा बनाता है, ठीक है। कंसेप्ट क्लियर हो रहे हैं दोस्तों, ये कंसेप्ट आपके जरूर क्लियर होने चाहिए। कॉपी पेंसिल ले लीजिए, क्योंकि सभी क्वेश्चंस इंक्लूड कर पाना मुश्किल रहता है, ठीक है। जो जो मैं बोल रहा हूं अगर आप साथ में लिखते भी रहेंगे तब भी आपका बहुत फायदा हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो स्किप कुछ नहीं होना चाहिए, एक दो बार आप इन लेक्चर्स को देखेंगे, देखोगे आपका बहुत कुछ यहाँ पर क्लियर होने वाला है, ठीक है। फ्रेंड्स, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि चंबा एंड भद्रवाह। क्वेश्चंस के ऊपर थोड़ा सा मैं आपको एक बार फिर से रिवाइंड करवाऊंगा इस क्वेश्चंस को कि यहाँ पर पूछा क्या गया था। धगा, दगानी धार एक छोटी रेंज है जो पांगी रेंज से उस बिंदु से निकलती है जहां से उत्तर जम्मू क्षेत्र में प्रवेश करती है, ये बीच की सीमा बनाता है, ठीक है। मैं अभी आपको क्लियर कर दिया कि जो आपकी दगानी धार है, ठीक है, चंबा और भद्रवाह जम्मू कश्मीर के बीच की सीमा बनाता है, ठीक है, क्लियर है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि चंबा एंड भद्रवाह, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे पदरी और छतरधार पासेस आर इन, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहां पर इससे रिलेटेड बहुत क्वेश्चंस बनता है पदरी धार से, ठीक है। Padri and Chatardhar passes are in, अभी तो आपको क्लियर है कि हम चंबा के बारे में पढ़ रहे हैं तो आप एकदम से बता देंगे कि इसका आंसर चंबा होगा, ठीक है, क्योंकि अब क्वेश्चंस आगे बहुत एडवांस हो रहे हैं। बोलने का मतलब ये कि हमने चंबा के बारे में बहुत कुछ पढ़ लिया, ज्योग्राफी इसका रीड कर लिया, किंग्स इसके रीड कर लिए, हिस्ट्री इसके रीड कर लिए, इकोनॉमी कि जैसे जैसे क्वेश्चंस यहाँ से बनेंगे सेंसस वगैरह के वैसे वैसे इंक्लूड रहेंगे, ठीक है, क्योंकि इसके चार या पांच लेक्चर्स आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। बहुत कुछ क्लियर हो रहा है आपका यहाँ से, बताइए। अब देखिए दोस्तों जो आपका पदरी पासेस है, दर्रा है, वो चंबा को जम्मू यानी कि भद्रवाह से जोड़ता है, ठीक है। किससे जोड़ता है? चंबा को, चंबा को किससे जोड़ता है? जम्मू से जोड़ता है। जम्मू यानी कि भद्रवाह इलाका, ठीक है, प्लेस है ये, उससे जोड़ता है भद्रवाह से, ठीक है। पदर, पदरी और चतरदर्रे यहाँ पर पूछा गया था, लेकिन the right answer is Chamba, clear है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे कलिचो, हेजर, द्रति, मारू, चेनी और सच धाराएं किसकी सहायक नदियां हैं, बताइए। अगर आप अलाइड एचएस वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ें रीड करनी ही पड़ेंगी, क्योंकि लेवल अब हाई हो चुका है, आप इन चीज़ों को स्किप नहीं कर सकते हैं। बताइए। अगर दोस्तों मैं यहाँ पर बात करूं कुछ और की पॉइंट्स की, साथ साथ में कॉपी पेंसिल लीजिए और लिखिए साथ में। ये जो कलिचो है, ठीक है, ये चंबा को पांगी से जोड़ता है, लिख लीजिए, चंबा को पांगी से जोड़ता है। अब दोस्तों एक माइंड में आ रहा है दराती, दराती पास चंबा को पांगी से जोड़ता है, ये भी चंबा को पांगी से जोड़ता है, ठीक है। एक एक आपका है चुआरी, ये जो चुआरी है ये चंबा को कांगड़ा से जोड़ता है, ठीक है। पदरी अभी हमने ऊपर भी रीड कर लिया, चंबा और भद्रवा को जोड़ता है, भद्रवा यानी कि जम्मू कश्मीर, ठीक है। ये आपको की पॉइंट याद रखने हैं, ठीक है। अब यहां पर पूछा गया था कि किसकी सहायक नदियां हैं। The right answer is option number A यानी कि रावी। इस question को याद कर लेना, ये जितने भी हैं, ठीक है, ये जितने भी नाम हैं इनको याद कर लो, एक बार इनको खुद से याद करो, अभी आपको अभी याद हो जाएगा। कलिचो, हेजर, धृति, मारू, चेनी, ये जो जितनी भी सच धाराएं हैं यानी कि ट्रिब्यूटरी ट्रिब्यूटरीज हैं ये, ठीक है, स्ट्रीम्स आर द ट्रिब्यूटरीज यानी कि सहायक, ठीक है, रावी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट यहां पर देखते हैं, बोडिल और टुंडा किसकी सहायक नदियां हैं। फ्रेंड्स हमने इस चीज के बारे में पिछले लेक्चर्स में बहुत कुछ क्लियर किया है, ठीक है, कहाँ से निकलती है, कहाँ से एंटर होती है, कौन सी धार में है, पिछले लेक्चर जरूर चेकआउट करो, बहुत कुछ क्लियर होगा आपका। The right answer is option number A यानी कि रावी। अब देखिए दोस्तों, रावी के बारे में जो इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, जो इसकी सहायक नदियां हैं, पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। भांदल है, तंतगिरी है, छतरानी है, स्यूल है, साल है, बैरा है, बुढ़हल है, तुंडा है, चनेड है, ठीक है, ये सारी रावी की सहायक नदियां हैं, ठीक है, छोटी छोटी। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, चंबा में मणिमहेश कितनी ऊंचाई पर स्थित है। दोस्तों अगर आपको इसका लमसम भी याद है तब भी आपका एग्जाम में क्वेश्चंस ठीक होगा, जरूरी नहीं कि आपको बिल्कुल एक्यूरेट चलना है। थोड़ा सा बोलने का मतलब ये है कि जो इसका जो आंसर है उनतालीस पचास मीटर, ठीक है। अगर आप ये आंकड़ा भी याद रख लेते हैं, ये डिजिट भी याद रख लेते हैं मणिमहेश की ऊंचाई का, क्योंकि अगर आप डीपली एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चंस बनता है और आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बने भी हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, लांजी, सेरो और राजनगर किस जिले के तीन जैतून विकास केंद्र है। Very very important questions, questions बना है, ये चीजें आपको आनी चाहिए। जैतून विकास केंद्र यहाँ पर पूछा गया है, three olive development centres in the district. बताइए, चंबा के बारे में पढ़ रहे हैं तो अभी तो ऑब्वियसली से आपको पता हो चलेगा कि चंबा होगा। अच्छी बात है डिस्ट्रिक्ट वाइज हम कर रहे हैं, तो अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बनता भी है, चैलेंज के साथ कह रहा हूँ गलत नहीं होगा, क्योंकि आपने ये चीज पढ़ ली। चलिए नेक्स्ट, चंबा दुग्ध आपूर्ति योजना चंबा में शुरू कब हुई थी? अब देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चंस है हाईलाइट हो रहा है अभी, ठीक है, क्वेश्चंस बन सकता है, इकोनॉमी से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं ये। अगर आप गेस्टेड एग्जाम की प्रिपरेशन करें तो आपको आना चाहिए। दिसंबर 1978। फ्रेंड्स, क्रैश कोर्सेज चल रहे हैं प्रोफेशनल्स के अंदर, फास्ट एंड बेस्ट प्रिपरेशन के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं, डेली टेस्ट आप लगा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जितने ज़्यादा आप टेस्ट लगाओगे आपके लिए उतना एडवांटेज रहेगा। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, 2011-12 में चंबा जिले का कुल फसली क्षेत्र था चार हजार दो सौ नब्बे, नब्बे, ठीक है, कुल फसली क्षेत्र था ये, the total crop area of the Chamba district in इतना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, क्योंकि देखिए दोस्तों हम क्वेश्चंस सब कुछ ऐड कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, अगर क्वेश्चंस आउट भी होगा, थोड़ा सा आउट ऑफ मॉडिफाइड होगा, यू हैव टू आंसर, ठीक है। चंबा में लेटी का स्थानीय नाम क्या है? लेटी, और ये क्वेश्चंस एचएस में पूछा भी गया है अभी, ठीक है, क्योंकि आपको ये चीज़ें आनी चाहिए, क्योंकि जब हम आर्ट एंड कल्चर की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए सारी चीज़ें। ग्लू यानी कि गूंद, ठीक है, लेटी अखबार बनाने चिपकाने में काम भी आता है, अखबार के जो लिफाफे होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, पहले पनबिजली स्टेशन को चंबा शहर में शुरू किया गया था। तो फर्स्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक की यहाँ पर बात हुई है, आना चाहिए सभी को क्वेश्चंस, डायरेक्ट क्वेश्चंस बनेगा। राइट आंसर 1910, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों, यहां से जो क्वेश्चंस बनेंगे, हाइड्रो प्रोजेक्ट हुआ, यानी कि जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा है कि हम आपके लिए एक सेपरेट लेक्चर्स लेकर आएंगे जिसमें हम हाइड्रो प्रोजेक्ट ही डिस्कस करेंगे कि कौन सी नदी पर है, कौन सी कंपनी सहयोग कर रही है, किस देश का कंट्रीब्यूशन उसमें रहा है, ठीक है, कौन सा स्टेट कितना पैसा दे रहा है, कितना मेगावाट का है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे एमसीक्यूज के जरिए। चंबा में चमेरा के सभी तीन चरण किस कंपनी के स्वामित्व में है? इनकी ऑन्ड यहाँ पर बात हुई है, owned by which company? Right answer is option number B, यानी कि एनएचपीसी, ठीक है, ये तीनों इसी कंपनी के अंडर है, ठीक है, यानी कि चंबा में जितने भी चमेरा के, चमेरा वन टू थ्री, ठीक है, बैरास्यूल हो गया आपका, हडसर हो गया, ठीक है, तीन चरण किस कंपनी के स्वामित्व में आ रहे हैं यहाँ पर? एनएचपीसी। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ से क्वेश्चंस तो बनेंगे, ठीक है, आप इन चीज़ों को स्किप नहीं कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, himachal pradesh राज्य सहकारी बैंक लिमिटेड की एक शाखा चंबा में खोली गई, यानी कि यहाँ पर कोऑपरेटिव बैंक की बात हुई है कि चंबा में कब खोली गई। हमने बिलासपुर में भी देख लिया था कि बिलासपुर में पहली शाखा खोली गई थी, ठीक है, तो बहुत कुछ हम यहाँ से सीख रहे हैं, ठीक है। बी यानी कि 1965। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, रावी नदी की सबसे लंबी सहायक नदी उत्तर से है, यानी कि फ्रॉम द नॉर्थ। फ्रेंड्स मैंने आपको एक चीज डिस्कस करवाई थी कि सियूल रावी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, इनकी ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आप अगर आपको थोड़ा सा पता भी है तब भी आपका राइट आंसर होगा। सियूल जो है वो रावी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, ठीक है। चलिए, मियार और कदोटोको धाराएं अलग हो जाती हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जैसे कि मैंने अभी आपको क्लियर किया है कि जो भी आपकी माउंटेन रेंजेस हैं, जैसे कि पीर पंजाल हो गया, जास्कर हो गया, बारालाचा हो गया, ठीक है, साच हो गया। पीर पंजाल और जास्कर के बारे में तो आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि कहाँ से आ रही है, कहाँ पे एंटर हो रही है, इसकी खासियत क्या है, इसका ज्योग्राफिकल एरिया क्या है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से चीज़ें बहुत कुछ डीपली आपके एग्जाम में बनेंगी। हम इन चीज़ों को भी अलग से डिस्कस करेंगे, इन्हीं दो स्पेशल टॉपिक्स को, क्योंकि इसमें बहुत कुछ है, ठीक है। जास्कर रेंज, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, बांधा नीना और बारीना निम्नलिखित में से किस अनुष्ठान के अन्य नाम है? बट्टा सट्ठा, सट्टा, सोठा, चामीनाटा या फिर तिहार। देखिए अब यहाँ पर क्वेश्चंस जो है वो आर्ट एंड कल्चर से बना है, रीति रिवाज से क्वेश्चंस बना है, ठीक है, आना चाहिए क्वेश्चंस। और जैसे जैसे हम अदर डिस्ट्रिक्ट में घुसेंगे आपको बहुत कुछ क्लियर होने वाला है। Right answer is option number B यानी कि सोठा। बांधा, नीना और बारीना निम्नलिखित में से किस अनुष्ठान के अन्य नाम है? सोठा, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे मिनी स्विट्जरलैंड के रूप में जाना जाता है? I hope सबको क्लियर होगा। खजियार लेक। पांगी घाटी में लिसो निम्नलिखित में से किस त्योहार का दूसरा नाम है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेगा, फेस्टिवल से रिलेटेड क्वेश्चंस बनेंगे, लेकिन अगर आप अलाइड एचएस जैसे एग्जाम के प्रिपरेशन करें तो इजीली नहीं आता है, ठीक है, थोड़ा सा मॉडिफाइड होता है। बताइए क्या वो नवरात्रि है, हरियाली है, बैसाखी है या फिर दिवाली है?
Right answer Baisakhi. Question क्या था? पांगी घाटी में लिस हो निम्नलिखित में से किस त्योहार का दूसरा नाम है? आना चाहिए बैसाखी। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, पट्टू के प्रकार को इसके कंघी के नाम पर किस प्रतिरूप के नाम से जाना जाता है? दोस्तों अगर आप किसी भी गेस्टेड ऑफिसर एग्जाम की प्रिपरेशंस कर रहे हैं तो ये क्वेश्चंस बार बार हाईलाइट हुआ है, ठीक है। Right answer options number B, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहां पर देखेंगे, बकलो कैंट में एक पखवाड़े की Indo Thailand joining training exercise मैट्री का समापन हुआ। बकलो कैंट किस जिले में है? और ये जो बकलो कैंट है दोस्तों, यहां से क्वेश्चंस बनता है, ठीक है। The right answer is options number C, यानी कि ये चंबा में है। क्लियर है। अब देखिए यहां से हम चंबा के बारे में हर एक क्वेश्चंस को अच्छे से डिस्कस कर रहे हैं, कुछ भी नहीं छूट रहा है आपका। नेक्स्ट लेक्चर्स लास्ट लेक्चर्स होगा चंबा के ऊपर, और इसके बाद जो चंबा के बारे में जो अदर क्वेश्चंस होंगे, क्योंकि क्रैश कोर्स में आपको फुल पैकेज मिल जाता है, ज्वाइन कर सकते हैं। देवी पार्वती की पूजा निम्नलिखित में से किस रूप में मणिमहेश झील क्षेत्र में की जाती है? आना चाहिए। राइट आंसर माता गिरजा। देवी पार्वती की पूजा निम्नलिखित में से किस रूप में मणिमहेश झील क्षेत्र में की जाती है? माता गिरजा। पीर पंजाल रेंज को आम बोलचाल में निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? मैंने अभी आपको ऊपर क्लियर कर दिया है। Right answer is option number B, यानी कि पांगी रेंज। चौरी पास himachal pradesh के किस क्षेत्र में स्थित है? चौरी पास की यहाँ पर बात हुई है। Right answer is option number C, यानी कि कांगड़ा चंबा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, गौरी देवी का टिब्बा पीक यानी कि चोटी himachal pradesh के किस क्षेत्र में स्थित है? Right answer option number B यानी कि चंबा। निम्नलिखित में से कौन गद्दी का प्रमुख देवता है? देवता की यहाँ पर बात हुई है गद्दी का, मैंने पिछले लेक्चर्स में भी आपको क्लियर किया है। Right answer is option number C यानी कि लॉर्ड शिव। अब दोस्तों आपको करना क्या है, व्हाट्सएप करना है, क्रैश कोर्स की डिटेल्स लेनी है, लेक्चर्स की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर सकते हैं। अदर नोटिफिकेशंस भी आपको मिल जाती है।
और साथ में अगर आप फ्री टेस्ट लगाना चाहते हैं व्हाट्सअप कर सकते हैं, लेकिन व्हाट्सअप करते समय फ्री टेस्ट जरूर मेंशन करें जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है, जुड़े रहना है, क्योंकि हम यहाँ पर बहुत कुछ सीख रहे हैं एक्स्ट्रा, ठीक है, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस ये आपको पूरी उम्र हेल्प करने वाले हैं, क्योंकि हमने बहुत कुछ डिस्कस कर लिया है चंबा के बारे में और अदर डिस्ट्रिक्ट के बारे में। बिलासपुर हम बिल्कुल क्लियर कर चुके हैं और इसके बाद जब एमसीक्यू सेट चलेगा, फास्ट रिवीजन चलेगी, मैं चैलेंज कर सकता हूँ आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ये चैलेंज है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है तो जुड़े रहिए। तो फिलहाल दोस्तों इसी के साथ जय हिंद, जय हिमाचल।